So hi guys, hope you all are doing well. मैं हूं आप लोगों का होस्ट एंड दोस्त पुनीत सबनानी और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, अगर आपके पास में Sony MC88 है या अगर आपके पास में NX80 या Z90 या फिर X70 है, तो इन चारों कैमराज में आप ऑडियो को कैसे सेटअप कर सकते हो। काफ़ी टाइम से मेरे पास में एक क्वेश्चन आ रहा था और इस कैमरा में आप दो तरीके से ऑडियो इनपुट दे सकते हो। इसमें आप एक हाई क्वालिटी का XLR microphone लगा सकते हैं या फिर आप इस तरीके से जो लेवलर माइक्रोफोन मैंने कनेक्ट किया हुआ है वैसा लेवलर माइक्रोफोन कनेक्ट कर सकते हैं अगर आपको 3.5 mm जैक से ऑडियो लेना हो तो। इसमें दोनों ऑप्शन आप लोगों को मिल जाते हैं। तो इसके लिए कंफ्यूजन बना रहता है कि कैसे इसका ऑडियो पिकअप किया जा सकता है और कैसे इसकी ऑडियो सेटिंग की जा सकती है, बिकॉज यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑडियो को लेकर के you know option दिखाई देंगे। तो वो मैं सारी चीज़ें इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। अगर आप आए फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर तो that would be really appreciate कि आपका चैनल को कर लें सब्सक्राइब और साथ साथ में आप मुझे फॉलो कर लें Instagram एंड Facebook पे। चलिए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड. सो सबसे पहले मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि लेवलर माइक्रोफोन यानी अगर आपके पास में एक 3.5 mm जैक है तो आप उससे कैसे ऑडियो पिकअप कर सकते हो। एज I told you, इसमें हैंडल के ऊपर आपको XLR आउटपुट के लिए ऑप्शन दिया जाता है, तो आप इसमें दो इनपुट दे सकते हैं, सॉरी आउटपुट नहीं इनपुट के ऑप्शन मिलते हैं। तो दो इनपुट आप इस पर कनेक्ट कर सकते हो, यानी आप दो माइक्रोफोन कनेक्ट कर सकते हो XLR वाले। इटसेल्फ इसमें भी इनबिल्ट माइक्रोफोन है, तो इनबिल्ट माइक्रोफोन की भी अपनी एक सेटिंग है जो मैं आप लोगों को अभी बता दूंगा। इसके साथ साथ में यहाँ पे आपको एक 3.5 mm जैक भी देखने को मिलता है जो कि जस्ट लेंस के पास में है, और आप जैसे लेंस के पास में इस पोर्ट को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको 3.5 mm जैक का भी पोर्ट देखने को मिलेगा। ऑडियो मॉनिटरिंग के लिए यहाँ पे हेडफोन जैक है, तो अगर आपको ऑडियो को मॉनिटर करना हो उसके लिए आप एक हाई क्वालिटी के ईयरफोन या हेडफोन लगा करके कैसा ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है सेम टाइम पे वीडियो को करते समय आप you know सुन सकते हैं। मॉनिटरिंग का फंक्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। अब मैं सबसे पहले आपको ले चलता हूँ मेन्यू में। मेन्यू में हम लोगों को कौन कौन सी सेटिंग करनी है। सो, अभी आप लोगों को मेन्यू नजर आ रहा होगा और मेन्यू के अंदर मुझे सबसे पहले ऑडियो सेटिंग्स में जाना है, ऑडियो सेट वाले मेन्यू में जाना है। तो ऑडियो सेट में यहाँ पे मेरे पास है माइक्रोफोन सिलेक्शन का ऑप्शन होता है। तो जब भी आप एक नया जब भी आप इस फर्स्ट टाइम Camcorder को लेंगे इसका जो ऑडियो है वो नहीं वर्क करता होता है, बिकॉज हम लोगों को उसको इंटरनल माइक्रोफोन पे सिलेक्ट करना होता है। काफ़ी लोगों के मेरे पास ये यूजुअल क्वेश्चन आते हैं क्योंकि ये जो हैंडल है ये एक एक्सटर्नल एक्सेसरी है इसकी, जो कि मल्टी इंटरफेस शू पे कनेक्ट होती है एंड देन उसके बाद we are this camera able to record high quality audio. तो कई बार जब हम इसे प्लग इन करते हैं तो ये ऑटो मोड पे होता है और ऑटोमेटिकली वो XLR वाले हैंडल को पिकअप करता है और हमको उसको बताना पड़ता है कि हमें इंटरनल माइक्रोफोन के ऑडियो की नीड है। तो जैसे ही मैं माइक्रोफोन सेलेक्ट करता हूँ और अगर मुझे इंटरनल माइक्रोफोन को ऑन करना है तो यूजुअली कैमरा ऑटो मोड पे होता है। ऑटो मोड से हटा करके आपको इसे INT microphone पे सिलेक्ट करना होगा। INT microphone पे जैसे ही आप सिलेक्ट कर लेंगे तो आपका जो इंटरनल माइक्रोफोन है वो काम करना स्टार्ट कर देगा and you can see C one, C H one और सी एच टू पे you know अभी आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी। बट अगर मैं अगेन वापस मेन्यू में जाऊं और मैं इसको ऑटो पे कर दूंगा तो ऑटोमेटिकली जो है वो आपका INT mic गायब हो जाएगा। आप देख सकते हैं आप चैनल वन चैनल टू में जो है कोई ऑडियो का सिग्नल नहीं शो कर रहा है। तो आपको अगर इंटरनल माइक्रोफोन को ऑन करना है तो आपको इंटरनल माइक्रोफोन को ऑब्वियसली सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसके अलावा अगर आपको इंटरनल माइक्रोफोन को मैनुअल पे ऑडियो को मैनेज करना है। तो यहाँ पे आपको देखिए मैनुअल ऑडियो रिकॉर्डिंग लेवल के नाम से ऑप्शन दिखाई देगा एंड यहाँ पे आपको इसको नॉर्मल हाई से हटा करके मैनुअल पे लेके जाना है एंड then manually audio को कंट्रोल करना है। आप मैनुअली ऑडियो को लेवल के हिसाब से कंट्रोल कर सकते हो। आपको ईयरफोन लगा के रखनी पड़ेंगी और ईयरफोन के हिसाब से आप सुन पाएंगे कितनी ऑडियो रिकॉर्ड हो रही है। काफ़ी लोग मुझे कॉल करते हैं और कॉल करके ये पूछते हैं कि सर डीजे के पास में जाने के बाद में जो ऑडियो है वो फटने लगती है। वो रीज़न क्या होता है, because आपने कैमरा को ऑटो मोड पे डाला होता है इंटरनल माइक्रोफोन पे भी, और इसी वजह से जो ऑडियो का लेवल है वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है डीजे के पास में जा करके एंड that's why audio जो है फटने लगता है। मेरा रिकमेंडेड लेवल जो है वो रहता है आठ से दस के बीच में, ठीक है। स्टिल वो आपकी लोकेशन के हिसाब से वेरी करेगा। So I am highly recommend you, जब भी आप शूट कर रहे हैं तो आप एक बार हेडफोन लगा के ज़रूर चेक कर लें कि ऑडियो किस तरीके से रिकॉर्ड हो रहा है। आप इनमें से कोई भी एक डेसिबल वैल्यू ले सकते हैं अपने ऑडियो को अच्छी क्वालिटी में रिकॉर्ड करने के लिए। ये तो बात हो गई अभी इंटरनल माइक्रोफोन की। सपोज करिए अगर मुझे लेवलर माइक्रोफोन कनेक्ट करना है, लाइक कोई वायरलेस लेवलर माइक्रोफोन है मेरे पास में, या इस टाइप का मैं एक चीप लेवलर माइक्रोफोन यूज़ कर रहा हूँ, तो वो कैसे इसमें कनेक्ट होगा। उसके लिए सिंपली मुझे अगेन माइक्रोफोन सिलेक्शन में जाना है और मुझे स्टीरियो मिनी माइक्रोफोन को सिलेक्ट करना है। स्टीरियो मिनी माइक्रोफोन बेसिकली जो 3.5 एम जैक है उसको एक्टिवेट कर देता है। तो अभी मैं 3.5 एम जैक मेरा कनेक्ट करता हूँ and I let you know, I will show you कि कैसे उसका ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है। सो, अभी मेरे पास में ये 3.5 एम जैक वाला वायरलेस माइक्रोफोन है जो इसमें मैं कनेक्ट करने वाला हूँ। सिंपली मैं इसकी यूनिट को इसमें कनेक्ट करूँगा एंड प्लग इन कर दूंगा माइक्रोफोन वाले पोर्ट पे। माइक्रोफोन वाले पोर्ट पे पोर्ट पे प्लग इन करते ही मैंने स्टीरियो माइक्रोफोन को सिलेक्ट कर लिया है। राइट now आप देख सकते हैं कोई ऑडियो में you know improvement नहीं है। तो मैं जैसे ही अभी इनको ऑन नहीं कर रहा, जैसे ही मैं इनको ऑन करता हूँ and you will able to see के जो ऑडियो है वो आना स्टार्ट हो गया है। सो, अभी मैं क्या करता हूँ, अभी मैं ऑडियो रिकॉर्ड करके आप लोगों को दिखाता हूँ। अगेन इसको कैसे मैनुअली कंट्रोल करते हैं वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो मैं मेन्यू में जाऊँगा, यहाँ पे अगेन मेरे को ऑडियो रिकॉर्डिंग लेवल दिखेगा, मैं इसे यहाँ से मैनुअली कंट्रोल कर सकता हूँ। एक चीज़ ध्यान रखने वाली बात है कि अगर आप इंटरनल माइक्रोफोन को और इस तरीके से स्टीरियो मिनी माइक्रोफोन को अगर आप मैनुअली कंट्रोल करना चाहते हैं तो आपको अंदर से ही आके कंट्रोल करना पड़ेगा। यहाँ जो पैनल हम लोगों को दिखता है वो बेसिकली XLR के लिए बनाया गया है, not for other microphone setup. तो XLR अभी हम लोग कनेक्ट करेंगे। मेरे पास ये सोनी का अमेजिंग XLR microphone है, उसका भी मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। हाल फिलहाल अगर आपको इसको मैनुअली कंट्रोल करना है तो आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। एक बार मैं आपको ऑडियो टेस्ट करके दिखा देता हूँ सो that आपको अंदाज़ा हो जाएगा कैसा ऑडियो जो है रिकॉर्ड कर रहा है। सो, मैं रिकॉर्डिंग का बटन प्ले करता हूँ और अभी आपको जो ऑडियो सुनाई दे रहा है वो सुनाई दे रहा है NX80 से, और आप सुन सकते हैं इसकी ऑडियो की कैसी क्वालिटी आपको सुनाई दे रही है। तो इस तरीके से you know आप ऑडियो को यहाँ से मैनेज कर सकते हो, सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। सो, अभी तक हम लोगों ने दो माइक्रोफोन को कंट्रोल करना समझ लिया है। अब हम लोग तीसरी सेटिंग की तरफ चलते हैं, that is XLR microphone की तरफ। और XLR microphone के लिए पहले आपको कैमरा में अगेन सेटिंग करनी पड़ेगी, जो कि अगर आपको अगेन ऑडियो वाले मेन्यू में आना पड़ेगा और यहाँ पे आपको मिनी MI शू माइक्रोफोन को सिलेक्ट करना पड़ेगा। MI शू माइक को, sorry not mini, एम आई शू माइक को आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। जब आप एम आई शू माइक को सिलेक्ट करते हैं तो बेसिकली एक्सएलआर यूनिट से जो है आपका ऑडियो अब कैमरा पिकअप करने वाला है। तो अब मैं सिंपली क्या करूँगा, मैं सिंपली मेरे इस एक्सएलआर हेड माइक्रोफोन को इनपुट वन में कनेक्ट करूँगा। तो मैं यहाँ पे मुझे इनपुट वन देखने को मिलता है, मैं यहाँ पे मेरे हाई क्वालिटी एक्सएलआर यूनिट को कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये मेरा एक्सएलआर कनेक्ट हो गया यहाँ पे, एंड then मैं इसको यहाँ पे ओपन करके और लगा लेता हूँ, प्लग इन कर देता हूँ। सो अब हम लोगों को ज़रूरत है इन स्विचेस को समझने की जो आप लोगों को पैनल यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो मेरा सेकंड कैमरा भी रोल कर रहा है जिससे मैं स्विच को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो यू कैन सी यहाँ पे सो मैनी स्विचेस आपको दिखेंगे, राइट। अगर मैंने एक्सएलआर माइक्रोफोन कनेक्ट किया है तो मुझे ये सारे स्विचेस को समझना पड़ेगा। तो अभी मैंने जो एक्सएलआर माइक्रोफोन को कनेक्ट किया है वो कनेक्ट किया है इनपुट वन के ऊपर। सो यहाँ पे आप इनपुट वन और इनपुट टू को ऑन ऑफ कर सकते हो। सपोज करो आपने दो माइक्रोफोन कनेक्ट किए हैं इनपुट वन और इनपुट टू पे, एक आपने कनेक्ट किया इस टाइप से शॉटगन माइक और दूसरा आपने सपोज करिए कनेक्ट किया एक्सएलआर वाला वायरलेस माइक्रोफोन, और आप ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे थे और आपको चाहिए था कि ये जो माइक्रोफोन है, जो बूम माइक्रोफोन है, वो बंद हो जाए। तो मैं यहाँ से पर्टिकुलर इनपुट को ऑफ और ऑन कर सकता हूँ। यहाँ पे मुझे ऑफ ऑन की सेटिंग मिलती है। इसके साथ साथ में यहाँ पे मुझे ऑटो मैनुअल का स्विच दिखाई देता है। ऑटो मैनुअल बेसिकली क्या करता है, अगर आपको अपने माइक्रोफोन को ऑटो करना हो तो आप ऑटो कर सकते हो, ऑटोमेटिकली कैमरा अपने हिसाब से लेवल को पिकअप करेगा। और अगर आपको मैनुअल पे रखना है, जो कि मोस्ट ऑफ द टाइम मैं करना पसंद करता हूँ, तो आप मैनुअली ऑडियो लेवल को you know adjust कर सकते हो। चैनल वन चैनल टू आपके हिसाब से you know adjustable रहेगा। इसके साथ साथ में जब आप एक एक्सएलआर माइक्रोफोन को कनेक्ट करते हैं तो आपको सबसे पहली चीज़ ध्यान रखनी होती है, दैट इज़ कि एक्सएलआर माइक्रोफोन जो है उन्हें माइक्रोफोन इस एक्सएलआर माइक्रोफोन जो है उन्हें फैंटम पावर पे रखना पड़ता है। तो यहाँ पे आपको स्विच मिलता है जिसमें लाइन, माइक और माइक प्लस 58 वोल्ट है। तो मैं बेसिकली इसे फैंटम पावर पे रख रहा हूँ। अगर आप इसे फैंटम पावर पे नहीं रखेंगे तो माइक्रोफोन जो है वो ऑफ हो जाएगा, इसलिए इसे आपको फैंटम पावर के ऊपर रखना पड़ेगा। सो, ये माइक्रोफोन प्लस 48 वोल्ट आपको सिलेक्ट करके रखना पड़ेगा। एंड नाउ यहाँ पे नीचे की तरफ एक और स्विच देखने को मिलता है, that is channel one dot channel two या ओनली चैनल वन, ठीक है। तो इसके अंदर दोनों में क्या रहता है डिफरेंस के सपोज करिए आपने एक ही माइक्रोफोन लगाया इनपुट वन पे, ठीक है, और यू वांट के वो स्टीरियो बन जाए, क्योंकि वो लेफ्ट ईयर में भी और राइट ईयर दोनों में सुनाई दे। पता लगा कि आपने ये सेटिंग नहीं करी और आपके पास एक ही माइक्रोफोन था, तो आपको केवल वह एक ही ईयर में you know audio सुनाई देगा। आप चाहते हो कि जो दो चैनल्स हैं, वन चैनल वन चैनल टू, दोनों में एक ही ऑडियो रिकॉर्ड हो, तो हमें इस स्विच की ज़रूरत है अगर मैं सिंगल माइक्रोफोन को यूज़ कर रहा हूँ। तो इस स्विच को हमें C H one dot C H two के ऊपर रखना पड़ेगा, वरना जो ऑडियो है अगर आपने इसको नीचे कर रखा है, ओनली सी एच वन पे रखा हुआ है, तो जो ऑडियो है वो केवल एक ही ईयर के अंदर जाएगा। नाउ अब हम बात कर लेते हैं ऑडियो को मैनुअली एडजस्ट करने की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैनुअल के लिए आपको दो रिंग्स मिल रही हैं और try to keep it both on same level, वरना क्या होगा, एक कान में ज़्यादा आवाज़ आएगी, एक कान में कम आवाज़ आएगी। तो मैं हमेशा इसको you know पाँच नंबर पे रखता हूँ ताकि ऑडियो जो है वो सीमलेसली you know record हो।
कुछ भी you know audio में ज़्यादा ऊपर नीचे कमी ना हो, ठीक है। तभी हम लोग इनको छेड़ते हैं यूजुअली। देखिए मैनुअल हमें करना है तो ऑब्वियसली मैं हमेशा ऑडियो को मैनुअल करना ही पसंद करता हूँ और I will try to keep it level three, क्योंकि लेवल थ्री पे मेरा जो खुद का ऑडियो है वो अच्छा रिकॉर्ड होता है, ये मैंने पर्सनली फील करा है। अगर आपको उससे ऊपर बढ़ाना है तो देन उसके बाद आपको लेवल टेन तक का ऑप्शन अवेलेबल है, बट मैं लेवल थ्री पे हैप्पी हूँ। अगर मुझे इंटरव्यू इंटरव्यू थोड़े बहुत शूट करने हैं और मैं थोड़ा क्राउडेड एरिया में हूँ तो उसमें भी मेरे को ऑडियो ये लेवल थ्री पे अच्छा रिकॉर्ड करके देता है। एनी how जब भी आप शूट कर रहे हैं तो आपको इस तरीके से हेडफोन अपने कानों में लगानी है ताकि जो है आप सेम टाइम पे ऑडियो को मॉनिटर भी कर सकें, ठीक है। अब मैनुअली आप समझ गए, अगर आपने दो माइक्रोफोन लगा रखे हैं तो चैनल वन चैनल टू को आप मैनुअली ऑपरेट कर सकते हो, और अगर आपने एक ही माइक्रोफोन लगा रखा है और उसको स्टीरियो आप कर रहे हो तो फिर आपको दोनों स्विचेस को कंट्रोल करके ऑडियो के लेवल को मैनेज करना होगा। अब मैं आप लोगों को क्विकली ऑडियो टेस्ट दिखा देता हूँ जिससे आप समझ पाएंगे कि ऑडियो कैसा इसने रिकॉर्ड करा है एक्सएलआर माइक्रोफोन से, कैसी इसकी ऑडियो की क्वालिटी है।
सो गाइज, अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हैं वो आ रहा है सोनी के एक्सएलआर माइक्रोफोन से होता हुआ MC88 में रिकॉर्ड हो रहा है अभी राइट नाउ ये। सो, uh, मैं आप सुन सकते हैं ऑडियो की क्वालिटी कितनी ज़्यादा इंप्रूव हो गई है क्योंकि ये एक एक्सएलआर हैंडल से ऑडियो पिकअप कर रहा है और एक्सएलआर हैंडल का जो ऑडियो क्वालिटी वो नेक्स्ट लेवल का अमेजिंग होता है। You can able to see कि कितनी अच्छी ऑडियो इसने रिकॉर्ड करी। मैं ऑलरेडी एक सोनी का अमेजिंग एक्सएलआर माइक्रोफोन यूज़ कर रहा हूँ और बाय द वे इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आप लोगों को बाय करना है इस एक्सएलआर माइक्रोफोन को या फिर इस कैमकॉर्डर को तो आपको डिस्क्रिप्शन में सबके लिंक मिल जाएंगे। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, आप लोगों को ऑडियो सैम्पल्स भी पसंद आए होंगे जो मैं अभी राइट नाउ इससे you know रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए मेरे साथ बने रहिए और, और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, और साथ साथ में जिन लोगों ने इस कैमरा को या इस कैमकॉर्डर को ख़रीदा है तो ज़रूर उन लोगों को ये वीडियो आप शेयर कर सकते हैं। Thank you so much again for watching this video. Stay tune and stay rock.